हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक नई कहाने लेकर आए हूँ और इस कहानी का शिर्षक है टोपी विक्रेता और बंदर एक बार एक टोपी बेचने वाला टोपी बेचने के लिए स्थान स्थान पर जाया करता था एक गन्नी की दोपेहर को वह एक छायादार पेड के नीचे सो गया उस पेड पर बहुत से बंदर थे विद नीचे आये और उसकी सारी टोपियों को ले गए जब टोपी बेचने वाला जागा उसने अपना थेला खाली पाया अचानक उसने उपर देखा कि प्रतियेक बंदर के सिर पर टोपी थी उसने एक तरकीब सोची उसने अपनी टोपी उतारी और उसे जमीन पर फेग दिया सारे बंदरों ने ऐसा ही किया टोपी बेचने वाले ने अपनी टोपियों को इखटा करा और चला गया शिक्षा जहां शारीरिक शक्ति असफल हो जाती है वहां बुध्धी सफल हो जाती है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें अपने दोस्टों के साथ और अगर आप मेरे चैनल पर नहें है तो फ्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ब्रेस करना ना भूलें ताकि आपको मेरे आने वाली सभी न्यू इंट्रेस्टिंग डान्स, स्पीच, पोयम और स्टोरीज की न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलें घर जयेशन सब्सक्राइब करें